पूछता है उत्राखंड में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ सुभाज कॉड आज पूछेगा उत्राखंड कि आखिरकार 2022 में किसकी सरकार बनेगी और सरकार बनेगी तो क्या निर्दलियों की एहम भूमिका होगी या फिर यूँ कहा जा सकता है कि निर्दलिये इस बार निर्धारित करेंगे कि आखिरकार में सर किसके बनने जा रही है क्योंकि 2022 के इस विदानसवाचुनाओं में निर्दलियों की भूमिका बहुत एहम हो जाती है मतदान के बाद यह उमीद की जा रही थी कि चाहे वो बीजेपी हो या फिर कॉंग्रेस सभी बड़े नेता ये दावा कर रहे हैं कि सरकार उनी की बनने जा रही है और सीटे भी लगवक चालिस से अधिक सभी बड़े दल कहते वे नजर आ रहे हैं लेकिन वो अंदर से डरे वे भी नजर आ रहे हैं क्योंकि जिस तरीके के रुझान इन दिनों मिल रहे हैं और यह कहा जा सकता है कि निर्दलियों की भूमिका बहुत एहम नजर रही है तो उसको देखते वे नतीजों तक यानि कि 10 मार्च जिस दिन नतीजे आने हैं तब तक सभी की निगाहें निर्दलियों पर ठीकी है यानि कि उन लोगों पर ठीकी है जो चुनाव मैदान में उतरे तो जरूर लेकिन उन्होंने पार्टियों से भी बहतर काम किया न निर्दलियों पर कितना करेगी जनता भरोस और निर्दलिया परतियाशी जो हैं वो किसका देंगे साथ ये रहेगा आज का मुद्दा पहले ये डिबेट का टॉपिक देखिए और उसके बाद बताईए कि आखिरकार क्या इस बार निर्दलिया निभाएंगे अपनी महतप सीटों से जो रुजहान प्राप्थ हो रही है उनमें प्रदेश के दोनों प्रमुख दलों के अलावा बहुजन समार्ज पार्टी उत्राखन क्रांती दल के अलावा निर्दलियों के दमदार प्रदर्शन की भी फूप चर्चा हो रही है हाला कि दस मार्ज को दूद का दूद और पानी का पानी होड़ी जाएगा लेकिन प्रदेश में सरकार बनाने को बेताब भात्वा और कॉंग्योस पर नाम आने से पहले सभी तरह की संभावनाव पर निगाह बनाए हुए हैं सियासी हलकों में तैर रही चर्चाओं के मताबे यह मनोत्री विधानसभा सीट पर निर्दलिय प्रत्याशी संजेड उभाल और किदारनाथ में कुलदीप रावत में दमदार चुनाव लड़ा टीरी विश सीट पर उत्राखन जन एकताप पार्टी के प्रत्याशी दिनेश धने ने भी भाजपार और कॉंग्रिस के प्रत्याशियों को कड़ी चुनाती भी है इन तीनों प्रत्याशी भाजपार कॉंग्रिस के दिगज नेताओं की निगाह में बनी हुए हैं इन तीन प्रतियाशियों के अलावा UKD के दो प्रतियाशियों के नामों की भी खुब चर्चा हो रही है। इनमें पहला नाम देव प्रियाक से चुनाव रड़े दिवाकर भटका है और दूसरा द्वारा हाट से UKD प्रतियाशी पुषपेश पार्थी का। इसके अलावा सियासी हलकों में बहुजन समाज पार्ची को लेकर भी चर्चा गरम है। हलाकि बस्पा अकेले हैदवार जिले में 4-6 सीटे जीतने का दावा कर रही है। सियासी जानकार जिले की 4 गधानसवा सीटों पर बस्पा को दमदार मान रही है। उनका मानना है कि लकसर, मंगला और भगवानपुर और खानपुर बिस सीटों में बस्पा ने दमदार प्रदर्शुन किया। इन में से 2-3 सीटों पर ही वो सीधे मुकाबले में मानी जा रही है। मज़ेदार बात ये है कि भाज़को और कॉंगरिस की सियासी हलकों में इन सभी प्रत्याश्यों की चर्चा है। उनसे संकर्थ बनाने की कोश्चों को लेकर भी बाती हो रही है। मेरी जानकारी में तो हम पूर्ण बहुमत की सरकार भाव हैं लेकिन आप थोड़ा सा ज्यादा एक्टिव पतलकार हमारे मित्र हैं। आपको पार्टी की जानकारी जादा रहती होगे हमारे से भी। जरुत पड़ेगी जरुत हमें क्यों पड़ेगी जो हम पूर्ण बहुमत से आ रहे हैं। मेरी बात सुनिया हम पूरी तरह आस्वस्त हैं कि हमने जो उत्राघंड की जनता से निवेधन किया था कि आप कॉंग्रेश को पूर्ण बहुमत की सरकार दीजिये। वहीं बीजेपी और कॉंग्रेश दोनों ही मीडिया के सामने दावा कर रहे हैं कि पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाएंगे। ये तो दसमार्च का दिन ही बताएगा कि किसकी सरकार उत्राखंड में पोड बहमत की सरकार बनाएगी या फिर निर्दलियों की भूमिका एहम होगी प्राखंड सेप्ट सरकार बनाएगा इस बताएगा कि किसकी सरकार बनाएगी पोड़ होगी तो आपने सुना किस तरीके से बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ही पार्टियों के परदेश अध्यक्ष कहते वे नजार आ रहे हैं कि पूर्ण बहुमत के साथ वो सरकार बना रहे हैं बीजेपी दावा कर रही है कि साथ पार का जो उनका नारा था वो पूरा होगा और वो बहुमत के साथ फिर एक बार उत्राखंड में सरकार बनाएंगे तो वहीं कॉंग्रेस भी दावा कर रही है कि बीजेपी ने पिछले पा करता है कि निर्दलियों के भरों से बनेगी सरकार इसी पर करेंगे चर्चा चर्चा में हमार साथ कुछ महमान जुड़े हैं बी जी पी से हमार शुशील त्यागी जूड़े हैं त्यागी जी आपका बह। सबसे पहले शुरुआत करते हैं अब कि जसतरी के से ये उमीद ही जा रही ही कि सुभाज निर्दलिय परतियाशी हैं वह कहीं न कहीं गेम बिगाड सकते हैं या फिर यूं कहा जा सकते है most सरकार बनाने में एक हैं भूमी का निभा सकते हैं आप किस तरीके से देखते हैं सुभाजी 14 फरवरी को जो मद्दान उत्राखंड के लोगों ने किया लिश्चीत रूप से हम जिस विकास की सोच को लेकर उत्राखंड की जनता के पास गए थे और जो हम उन्हें अपना लक्ष से रखा था अब की बार सिक्स्टी पार उस विकास पर उत्राखंड की जनता ने अपना मद्दान किया है और हम पूर्ण थे कॉन्फिडेंट हैं कि हम वास्तों में उत्राखंड में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएंगे इसलिए हमारे कारकरताओं के द्वार चोदा फरवरी को हुए मद्दान में जो फीड़वेक हमको मिला है हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि हम उत्राखंड में अपनी पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएंगे जी सुबाग जी अनिल भासकर जी आपका क्या स्टेंड है क्योंकि ये तो माना जा रहा है कि चाए बीजेपी हो ये फिर आपकी पार्टी कॉंग्रिस दावा जरूर कर रही है लेकिन अंदर से घबराएवे जरूर नजर आ रहा है क्योंकि जिस तरीके से निर्देलियों की भूमी का हैम रही थी इस बार भी वैसी इस्तिती बन सकती है अनिल बासकर जी आपका रिएक्शन लेंगे देखिए सुसील जी ने जो बात कही है और ठीक है आपर बैठे है तो निश्ची तरूपस ने पार्टी लाइन पे बोलना पड़ेगा लेकिन आज ये इसे बात सिर्फिил गोलो है कि कॉंगरेस सरकार आ रही है ये आम आर भी बोल रहा है आम जनता बोल रही है अधिकारी बोल रही है जो वोटर है वो बोल रहा है और जब ओफ-लाइन बात करते हैं आउट ओफ वेजाकर के बाते करते हैं व्यक्तिकत रूप से तो बीजेपी की लोग भी इस बात को स्विखार करते हैं कि सरकार कॉंग्रेस की आ रही है निश्चित रूप से वोट नहीं गिनी आती हैं तब तक ये इस तरह की बाते जो है एक कलपना की कलपना में रहेंगी मेरे एक सवाल है आपने कहा कालपनिक है यदि ऐसी परिस्तिती बनती है कि सरकार बनाने के लिए निर्दलियों की या किसी अन्यदल की ज़रत पड़ेगी तो क्या आप समर्थन नहीं मांगी हैं उन लोगों से? निर्दलियों के लिए लेकिन तब तक है उम्मीर ही है कि नई लिश्ची दूरूप से जो भी सरकार आ रही है और निश्ची दूरूप से कॉंग्रेश की जनता बोल रही है और इस बात को यहां से लेगर के और राश्टेस तर तक के नेताओं को पत्रकारों को अन्य लोग संगीता जी आपने सुना जिस तरीके से शुशीन त्यागी जी ने ने कहा कि वह जीत रहे हैं, कौंग्रेस से अनिल भासकर जी कहरे हैं, वह जीत रहे हैं, उनके सरकार बन रही है, आम आदी पार्टी का क्या स्टेंड है लगता है आप लोगों की जो सीटे आएंगी उससे कुछ न कुछ सरकार बनाने के लिए ज़रूरत पड़ेगी यह यह कहा जा सकता है कि आप किसको सपोर्ट करती भी नजार आएंगी उस समय एक संख्याई बना दें कितनी संख्या रही क्योंकि इस बार के जो परिणाम होंगे वह पहले के परिणामों से कुछ हटके ही आएंगे और अपरत्याशित ही आएंगे क्योंकि निर्दलियों की अपनी भूमिका और आमादमी पार्टी की अपनी भूमिका रही तो इसमें अभी कुछ भी कहपाना वह एक जायज नहीं होगा क्योंकि बहुत शांत थी और मतदान का जो करने का उनका नजरिया था वो कही ना कही इस बहुत मुद्दो से जुड़ा हुआ था युगाम में बहुत बेरोजगारी को लेकर जो मन में पुंठा थी उसको लेकर उन्हें तो इस बार जो परिणाम आएंगे वो कुछ अलग ही आएंगे तो यह अभी उसके लिए कुछ भी बोल पाने हैं अच्छा संगीदा जी आप जिस तरीके से बीजेपी कहरें वो साथ पार इस बार करेंगे इसके साथ ही कॉंग्रेस से कह रहे हैं अनिल भासकर जी की वो तो ब कुछ भी कह पाना बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा कि मैं कहूंगी भई 36 सीटे आ रही हैं पचास सीटे आ रही है या जिस तरह से बीजेपी ने कहा कि साथ पार तो इस बार मुम्किन होने वाला नहीं है क्योंकि आपका सर्वे भी तो कुछ बोलता होगा पार्टी का सर्वे क्योंकि जो लोग रेस लगी है और जो लोग खड़े हुए है तो वेसी बात है वो जीतने के लिए ही खड़े हुए है लेकिन जनता ने किसको जिताया है यह जनता का फैसला देखना पड़ेगा शुशील जी आपने सुना जिस तरीके से अनिल भासकर जी भी कहते वे नजर लिए जीत कर आ रहे हैं और यह कहा जासता कुछ निरदली ऐसे भी हैं जो आपकी पार्टी से बगावत कर रही थी उन्होंने पार्टी में काम करते थे निरदली चुनाव मैदान में गए और जीतनी की स्थितिति में क्या लगता है आपको सुभाज जी जो सभी राजनेति के दल के यहां रोग परतिने दुख कर रहे हैं उन्हीं बेसे जिम्मेदारी होगी तेकिन कॉंग्रस का जो इस समय परसप्शन आया है हरीश रावज जी एक दिन कहते हैं 48 सीट आएंगी अगले दिन प्रितम सी कहते हैं कि हमारी 40 से 45 सीट आएंगी नेक्स डे हरीश रावज जी कहते हैं कि हम निरदलियों को और जो अन्य छेत्रिय दल हैं उनको लेकर सरकार बनाएंगे इसलिए केवल कॉंग्रेस जो है वो टी आरपी अपने आपको टी आरपी अप करने के लिए इस तरह का वो चीजे और ब्यान दे रहे हैं आपको भी सच्चा ही पता है उत्राखंड के लोगों ने विकास को लेकर जिस उत्साहा के साथ मत्दान किया है उनको पता है कि चारो धामों का बद्री और कैदार नात का जिसतरे से नरेंदर मोदी जी ने हमारी सरकार ने वहां विकास के काम किये हैं जैसे हमने आयुस्मान योजना में सभी उत्राखंड के भाई और बहनों को स्वास्ते सुरक्षा देने का काम किया है उसको लेकर जैसे महिलाओं को हमने समूम के योजना में आत्म लंबी बनाया है यह सब जानते हैं कि भारतिये जनता जितने भी आपके टीवी चैनल सहीद जितने सर्वे आये हैं सुभाज जी सभी एक तो मेगा सर्वे आया है बारा चैनलों को लेकर मेगा सर्वे आया आप उनको देख लीजे और सत्यत्ता का पता तो दसमार्च को सभी को लग जाएगा लेकिन कुछ राजनितिक लोग और कुछ राजनितिक नेता जो अपनी टियार पी अप करने के लिए नित्यपरती अलग-अलग वह बाते कहते है इसलिए उन पर भरोसा न करके उत्राखंड की जनता ने बारतिये जनता पार्टी पर भरोसा किया है और पूर्ण वहमत की सरकार बारतिये जनता पार्टी की आई अच्छा हमार साथ डिबेट में अफदेश नौटियाल जी वी जूड़ चुके हैं वरिष्ट पत्रकार हैं अफदेश जी आप से जानना चाहेंगे क्या लगता है इस बार जो निर्दनियों की भूमिका होगी है तो काफी है मुझाल की सरकार बनाने जो लिए बिलकुल जो पर लगभग उत्राखंड की सब्सक्राइब कर रहे हैं जो लोगों से हमारी बातचीत हो रही थी कि वो किन मुद्दों पर वोट कर रहे हैं क्या उनके मुद्दे हैं देखिए मुद्दा हर एक का राष्टवाद भी मुद्दा था पाकिस्तान की खुशी भी मुद्द देखिए मुद्द तो पाकिस्तान में पुटे जाएंगे मुद्दा था फिरोजगारी मुद्दा था प्लायन मुद्दा था जो उत्राखंड की मुद्द समस्क्राइब तो इन सब चीजों को देखकर लग रहा है जो तमाम जो सिनारियो मुमेंट बन रहा है वो मुझे बरतमार स्कुतियों में बहुत मुश्किल लग रहा है किसी भी एक पार्टी को परचंड बहुमद या किसी भी एक पार्टी को जो बहुमद की करीब मैं नहीं देख रहा हूं यह मेरे विक्तिकात आंकलन है आप बंगज सकते हैं आपकी राइट से जुदा हो सकते लेकिन मुझे लग रहा है कि उत्राकंड में किसी भी दलको पूंद बबबब नहीं मिल रहा है बहुत सी सीटों का आकलन किया तो कम से कम चार तीन आप निर्दलियों की इसे बियाइद मजबूर है अब जो तमाम पार्टिया थे राश्टिया पार्टियां छेते पार्टियों जब इन्होंने एक हफ्ते में बूट् लेबिल से रिपोर्ट मंगा ली हैं तो तो इस जो हमें बोटिंग नहीं हुई है उसके अनुप रुजान नहीं मिला आप देखेंगे बाच्ता में तमाम लोग सामने आ गए अभी तक 5-6 बिदायक सामने आ चुके हैं कि हमारी यह भीतर गात हुआ है तो बिदायक भी अपनी पीड़ा करते हैं जब इस्तितियां यह बन जा कि बीजेप और कॉंग्रेस से कुछ लोग निर्दली बीजेपी से जादा थे कॉंग्रेस से कम थे वहां पर निर्दली किसी मजबूत है तो मुझे यह लगता है कि जो बस्ता का फैक्टर है बस्ता इस बार पीछले 5 साल में बस्ता ने उनके परतियासी मेहनत किया है मुझे लगता है कि तीन करीब सीटों पर बस्ता किसी मुझे मजबूत दिखाए दे रही है एक से दो सीटों पर मुझे आमानी पार्ट किसी मुझे मजबूत दिखाए दे रही है और तीन से चार सीटे ऐसे जिसमें निर्दली किसी मुझे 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 मु आपने सुना कि वरिष्पत्रकार अबदेश नौटियाल जी ने बताया कि किस तरीके से यो सीटे हैं खास तोर से जिस तरीके से शुश्वील त्यागी जी बोल रहे थे बहुमत उनको मिलेगा वो सरकार बनाएंगे लिए बगावत 14 फरवरी को देश शाम को ही सामने आ गए अपने प्रदेश अध्यक्ष के खिलाव ही उनकी पार्टी से जो परतियाशी थे और विधायक थे वो खुले मंच से बोल रहे थे कि उनके साथ धोका हुआ है उनको जिताने की वज़ाएं उनको हराने की कोशिश की गई है तो यह उमीद की जा सकती है कि इसी वज़ा से श उनको जिताकर विधानसवा पहुंचाने के बाद अब सरकार बनाने में भी महत्वण भूमिका निभाएंगे क्योंकि कॉंकि कॉंग्रेस भी लगातार यह कहा जासता है निर्वाचन आयों के ऑफिस जा रही है लगातार आरोप लगा रही है वैलेट वेपर को लेकर अबराहट बहुत जादा है चाहिए बीजेपी हूँ या फिर कॉंग्रेस में आप किस तरीके से देखते हैं अनिल भासकर जी सबसे पहले तो मैं इस बात पर आपत्थी करता हूँ कि आपने ये काया कि पोश्टल बैलेट को लेकर हमने आरोप लगाए हैं हमने आरोप में लगाए हैं सबूत दिये हैं और अगर मीडिया भी इस बात को ठिप आरोप मानता है तो इससे बड़ी लोग्तंतर के लिए खत है ना की है आपकर कर आपके आपके साथ तो आप THE तो आ उसी तरह से बोल रहे हैं अपने यह का है कि उनकर से सबॉद्स और पर आरोफ लगा hai है हमने ने सबूत दिया है उस सबूद पर जाज करने की मांग की ना कि हमने ये काया कि वास्तों में चीज हूई है अगर इस पर दोबारा से एक्सेन लिये जाए है उस पर दुबारा से पॉस्टल बैलेट के दुबारा वोटिंग हो तरीके से हो जाचो निस्पक्स जाचो जो आज की तारी में चुनावाइए हो नहीं कर रहा है पोले की कभी रावाजी कुछ और बोलते हैं कभी कुछ और बोलते हैं तो मानने लिए जुनाव ख़तम हो चुकिए हैं। जनता का फीड़बेक अपकुछ और गणित हो गया है तो हम लोग जनता की बातों पर पत्रगारों पर सब पर विश्वास करते हैं सबको अपने साथ आधमसार करके चलते हैं यह नहीं कि मैंने जो का है बिल्कुल वही सच है और वही बिल्कुल सकते रहेगा उस पर अटल रहेंगे बिल्कुल अंतिन तक जब तक कि बिल्कुल सर्पर जो हमने कहा था जूटा निकल जाए बीजेपी की यह गतनी होती है अगर सारे सोसिट से आपके सारे अरे तो ठीक है ना साब अगर सुसील जी मैं माफी चाहता हूं आप से अगर आप लोगी सोच ऐसी की सब एकी सब्सक्राइब अगर परिवार में भी आप जबरस्ति यह बोलना चाहेंगे कि छोटे बेटे को बड़ा बेटा बोलो तो इसका ना चोटा बेटा रहेगा ना बड़ा बेटा रहेगा सबकी सोच अलग हो सकती है एक साइंस पढ़ेगा तो एक कोमर्स पढ़ेगा तो सबको स्पीरी रेन दिजिए ना कोई किसी तरह से समझ रहा है कोई किस तरह समझ रहा है आप जबरस्ति करके कि ने एकी बर्टर में पानी पीना है हिसी की स्वतंतरता है हमारा मूल अधिकार और निश्चीत रूप से अकर ठुड़ा भाग कुछ और रावाज जी आ बोली जाए पि तो ऐसा नहीं होता है लोकतंत्र है आप सबको बिल्कुल सोतंतर रहने दीजिए, सबके अपने अविरे विचार हैं, और ये हमारे संवीधान का बूल अधिकार भी है, तो इसको कमसेगा हम आप यहां तो पर अनिल जी जरा एक बार संगीता जी से एक सवाल लेना है, संगीता जी आपने कहा शुरुआत में कि अ आखिरकार कितनी आएगी, हलाकि जिस तरीके से अबदेश नोटियाल जी ने अभी बताया कि एक से दो सीटों पर उमीद की जा रही है, यानि कि आप भी कहीं ने कहीं एक उस भूमिका में आते हैं, जो सरकार बनाने में कहम रोल देगा, यदि बहुमत में कोई पार्टी न जोजना व्यर्थ है, कि हम किसको समर्थन देंगे, कि कॉंग्रेस को देंगे या बीजेपी को देंगे, और जो भी फैसला होगा, उसे नेतरत तो बैट करेगा और फिर डिसाइड किया जाएगा, तो अभी उसके लिए कुछ भी बोलना बहुत बढ़बोला बन होगा कि हम पहले से कुछ बोल दें, तो ये आकलन तो बाद में ही होगा कि क्या इस्तिती बनती है और उसके अनुसार क्या किया जा रहा है, परिस्तिती के अनुसार, अफदेश जी आपने सुना जिस तरीके से शुश्वील त्यागी जी ने भी बात रखी, अनिल भासकर जी ने भी र कहुच पाती है, तो कहीं न कहीं जो फैक्टर की बात कहीं जा रही है, कि भाहूमत में किसी की भी सरकार बनती भी नजर नहीं आ रही है, और निर्दली और अन्या दलो पर कहीं निगाएं सब की टीकी हुई है, आप किस तरीके से दिखते हैं, अब्देश जी, में कहुँगा और इसमें पांच में बस्पा मुख्य रूफ से जो अबर कर आ रही है, तो अभी बिल्कुल सभी पार्टियां वेट एंट बोच की स्थिति में होंगी, लेकिन मैं खुद व्यक्तिक पत्रगार के नाते, मैं दो हजार जो बारेक सी स्थितियां रही थी, कि निर्द्दलियों के काम जान सवर हमेसा हाम लोग जो है, अब हमेसा संकाय लगी रहते हैं, कब विखाद होता है, एक छोटए राजी के विकास के लिए चाहिए कि पूंड बहुमत की सरकार हो, पूंड बहुमत की सरकार में मुख्य प्रेशर रहते हैं उनके अपना अपना एजन्डा रहता है तो पांस साल में नहीं हो पाते हैं जो काम जो सरकार का मैनोफेस्टो होता है कोई भी सरकार है चाहिए बनाती है कोई बनाती है वह मैनोफेस्टो के साथ आते हैं तो कहीं ने कहीं जब इस तरह की भूमिकाएं आती हैं कि आपके जो निर्दली हैं और जो दूसरी पार्टी के लोग आ जाते हैं और किसी एक दल को जनता दौरा पूर्ण बहुत नहीं मिल पाता है और जनता किसी एक दल पर पूर्ण रूप से दुस्पास नहीं जदा पाती है तो इस्टियां जटीन हो जाती है और पांट सारी तीज़ें जो उठापटच देखने दू मिलती है वह कहीं ने कहीं उससे जो भिकास कि अब जाड़ना है वह पूरी नहीं उपाती है बरतमान जो परिस्धितियां है ज तो इससितियां भी जटी आए स्याशी दल बी मान कर चल रहे हैं कि जो इस्तितियां कहीं वह दूहाजार भारा वाली सितियां पुन है उत्रक्त राकन में दुबारा आने वाली है इसलिए जो बड़े नेता है वह लगातार संपर्क अधर है ऐसे परतियासियों ते जिनकी जि पर के साथ आजा रहा है कि जो निर्दलिया में खड़े थे यह जो दूसरी पार्टियों के जो बड़े नेता है और जो नेता चुनाव जीतने की इस्थिति में हैं क्योंकि देखे जो बड़े दल होते हैं वहां पर तो दल बदल कानून लग हो जाता है लेकिन जो छोटे दल होते हैं जिनके खुद दो तीन लोग चुनाव जीते होते हैं अगर बस्ता के इस्थिति को ले लीजे तो 2012 में आपने देखा हैं बस्ता के तीन लोग चुनाव जी तो बहुत सारी चीज़ें होती है मुझे दिखाई दे रही है अपने आकलन से तो बहुजन समाज पार्टी जो है वह किंग मेकर की भूमिका में है और इसके साथ ही मुझे लग रहा है कि इसके बाद जो दूसरे नंबर आएगा वह निर्दलियों को आएगा तीन से चार निर में हुआ था एक दो सीट का अंतर रहता है तो कहीं निर्दलियों की भूमिका एहम रहेगी ठीक है अफदेश जी समय कम है शुशील त्यागी जी आप से फाइनल कमेंट लेना चाहूंगा जिस तरीके से अफदेश नौटियाल जी ने पूरा विजी कहा जा सकता है कि समीकर कैमरा बात नेता कुछ और करते हैं और ऑफ कैमरा बात कुछ और होती है क्या लगता यदि समीकर्ण वैसे ही बनते हैं जिस तरीक से 2013 में बने तो आप लोग जिन से समर्थन लेंगे वह कौन से निर्दलियों लोग होंगा और सबसे बड़ी चीज क्या आपको लगता है नि न्यूज वर्ल्ड पर आपको ओन कैमरा आज ये कह रहा हूँ, दस मार्च के बाद फिर मैं आपके चैनल पर आऊंगा, नोक्याल जी ने ग्राउंड पर अपना रिपोर्ट कार्ड तयार किया होगा, उन्हों ने रखा भी, देखे, कॉंग्रेस परिणाम के बाद, अभी तो बैलेट पर परसंचिन लगाया है, अगला परसंचिन इवी एम पर होगा, अभी यहां अनिल जी ने तो कही दिया, जो के हम तो लोकतांत्रिक विवस्थाओं में विश्वास करते हैं, और दूसरा वाक्य था उनका, के चुनाव आयोग को भारतिये जनता पार्टी स्वास, तो इसलिए चुनाव परिणाम के बाद, कॉंग्रस का हाल, जितने भी हमारी संस्थाएं हैं सम्वेधानिक, उन पर प्रसंचिन लगाने का होगा, मैं फाइनल कमेंट यह कह रहा हूँ के, जिस विकास की सोच के साथ, भारतिये जनता पार्टी उत्राखंड के भाय कमेंट, जी, मैं बिल्कुल यह कहना चाहूँगा, पहली बात तो, कि पूरे उत्राखंड के अंदर, अगर आज की तारिक में सबस्यादा कोई परिशान रहा है, तो भाजपा संगठन रहा है, जिनके अंदर आपस में बहुत तूट-फूट रही, और उनने अपनी ही पार सरकार कॉंग्रेस की बनेगी, मुझे पूरी उम्मीद है, और हम पैतालिस से पचास सीटों के बीच में उम्मीद हैं, यह ले करके आएंगे, दूसरी बात सुसील जी ने जो कहा, कि हम लोग तांत्रिक व्यवस्थाओं में विस्वास रखते हैं, और उसके साथ साथ हम उस अरे साब, मैंने आपकी बात बिल्कुल सांत हो के सुनी, इसलिए मैं चाहता हूँ, आपकी सारी बात बरे चुप हो करके सुनी अनिल जी एक आखरी कमेंट संगीता जी से ले लेते हैं, संगीता जी आपने सुना, शुशिल त्यागी जी कह रहे हैं, साथ पार, अनिल भासकर जी कह रहे हैं, पैंताली से पचास सीटे हैं, आपका क्या आकल ने? देखे, दस मार्च को जब रिजर्ट आएगा, तो साथ पार भी पता चल जाएगा, और पैंताली सोर पचास भी सामने आ जाएगा, तो जो साथ पार का नारा है, वो तो इस बार पूरा होने वाला नहीं है, ये तो बिलकुल निश्चित है, क्योंकि भाजापा सरकार ने 5 स सहमत हूं कि इस बार फून बहुमत की सरकार आएगी, ऐसा थोड़ा सा मुश्किल जो लग रहा है ग्राउंड पर, तो ये कही न कहीं स्किती देखने को मिलेगा, तो आप मानते हैं, अभी तक आप कह रहे थी कि आमाधी पार्टी जीते की बहुमत बनाएगी, उमीद कर रह आप आखरी आखल बताई कि क्या लगता है, दस मार्च का दिन जो होगा, वो किस के पक्ष में होगा? अन्मूट कर लिए देखे जो बिल्कु सुभाजी जो दसमार्च का दिन होगा वो उन परक्षाशी को पक्षम होगा जिन्होंने पांच साल जो जन्ता के बीच रहे हैं जन्होंने जन्ता को अपनी बात समझाने में पूरी तरह से जो काम्याब होए हैं अब जन्ता जो है उत इसके मुद्व को अलगरकर उत्राखंड को अलगरकर वोड करती है तो मुझे उमीद है कि जन्ता ने जो है जो राज यहित के मुद्व सरकार बहाश जरूरी है अगर हम किसी बैसाकी के सारे सरकार के लगी तो बैसाकों के पूर्ण बहुमत की सरकार का जनम हो शुजिल त्यागी जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद अनिल भासकर जी आपका भी धन्यवाद और अफदेश नोटियाल जी आपका भी बहुत-बहुत धन्यवाद इस डिबेट में जुणने के लिए तो 2022 के विधान सबाच चुनाव का रिजर्ड 10 मार्च को आना है और इंतजार है कि 10 मार्च को उत्राखंड की जनता किस पर भरोसा करती है जिस तरीके से उमीद की जा रही है कि निर्दल्य परतियाशी और कुछ नए दल उत्राखंड में कुछ कमाल कर सकते हैं और उसके पहले कयास बहुत अधिक लगाए जा रहे और इंतजार भी किया जा रहा है 10 मार्च का कि आखिरकार 10 मार्च का जो रिजर्ट है उत्राखंड का वो किसके पक्ष में होता है तब तक के लिए हमें दीजे इसासत नमस्कार जै हिंद जै भारत जै उत्राखंड झाल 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 झाल